तो आज का हमारा सवाल है काइनेमेटिक्स से, तो स्टार्ट करते हैं। A cricketer can throw a ball to maximum horizontal distance of 100 metre. हमें क्या दे रखा है? मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, यानी हमें रेंज मैक्सिमम, यानी मैक्सिमम रेंज दे रखी है जो कि है 100 मीटर। ठीक है, अब हमसे कह रहा है how high above the ground can the cricketer throw the ball with same speed. पहली चीज़ सेम स्पीड कह रहा है और यू हमें इनिशियल वेलोसिटी तो गिवन नहीं है, तो यानी हमें इनिशियल वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। उसके बाद हमसे क्या कह रहा है, हाउ हाई यानी कितनी मैक्सिमम हाइट, यानी उसके बाद हमें एच मैक्स भी निकालनी होगी। सेम स्पीड तो पहले, फिर उसके बाद एच मैक्स निकालनी है। हमें क्वेश्चन में दो चीज़ें फाइंड करनी है। ठीक है, अब बॉल फेंकी गई किसी एक मान लो वेलोसिटी you से, है ना, मान लो एक थीटा एंगल पे, हमें क्या दे रखा है 100 मीटर इसकी ये रेंज है। ठीक है, हमें पता है कि आर का फॉर्मूला क्या होता है, r is equals to two u sine theta u cos theta upon g, है ना। इसी को ही हम क्या लिखते हैं, u square sine two theta upon g, है ना। ये आइडेंटिटी होती है जो हम ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ते हैं, जहाँ पे हम two sine theta cos theta को, two sine theta cos theta को लिखते हैं साइन टू थीटा। ठीक है, ये आपकी नॉलेज के लिए बस था। ठीक है, अब हमसे क्या कह रहा है, मैक्सिमम रेंज। रेंज मैक्सिमम होने के लिए ये टर्म मैक्सिमम होना चाहिए, है ना, क्योंकि इसमें यू स्क्वायर तो कांस्टेंट रहेगा, जी कांस्टेंट है क्योंकि cricketer अपनी वेलोसिटी से फेंकेगा और जी तो ऑलरेडी एक कांस्टेंट है। चेंज क्या होना है, ये अगर ये मैक्सिमम हो जाए तो आर मैक्सिमम हो जाए। साइन कब मैक्सिमम होता है, साइन 91 होता है, उससे पहले की वैल्यू 1 से कम होती है, उसके बाद की वैल्यू 1 से कम होती है। Sine 45 one by root two होता है, यानी one by one point four one four divide करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट समथिंग आएगा, कम आया ना, और 90 के बाद भी हमारे पास कम आता है, है ना। तो ये साइन 90 होना चाहिए ओवरऑल, है ना, साइन 90, लेकिन यहाँ पे क्या है टू थीटा, यानी two theta is equals to ninety होना चाहिए, तो थीटा कितना होना चाहिए 45, यानी two into forty five ninety होगा, तो साइन 91 होगा। तो हमें पता चल गया theta is equals to forty five degree होना चाहिए हमारा, है ना। तभी हमारा आर मैक्स आएगा u square into one, sine ninety one हो गया अपॉन जी, है ना। अब हमें मैक्सिमम रेंज दे रखी, वो क्या है 100, यू स्क्वायर अपॉन में जी की वैल्यू 10 होती है, इसको इधर ले जाएंगे 1000 हो जाएगा, स्क्वायर हटाएंगे तो रूट लग जाएगा, ये आएगा टेन रूट टेन, थाउजेंड है ना, थाउजेंड को हम टेन इंटू टेन इंटू ऐसे लिख सकते हैं। जब इस पर रूट करेंगे तो ये बाहर और ये अंदर, है ना। तो ये हमें इनिशियल वेलोसिटी मिल गई जिससे फेंका गया, है ना। तो ये पहला आंसर हमारे पास। अब एच मैक्स निकालने के लिए हमने पढ़ा है न्यूटन की third equation, V square is equals to U square plus two A S, है ना। हमें ये पता है कि ये इक्वेशन तभी वैलिड होती है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो, पर ऐसा तो क्वेश्चन में बोला नहीं गया है। लेकिन बॉल को फेंका फेंका तब इस पे एक ही चीज़ काम कर रही थी, वो है धरती माता का छोटा जी, है ना। ये होता है कांस्टेंट, है ना। ये constant, acceleration constant, acceleration due to gravity होता है ना, ये ये कांस्टेंट, एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट है ही, इसलिए हम न्यूटन की थर्ड इक्वेशन लगा रहे हैं। अब देखिए हमसे कहा गया है मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट यानी अगर ये एच मैक्स है तो यहाँ पे जाके इसकी वेलोसिटी, वर्टिकल वेलोसिटी ज़ीरो होनी चाहिए, यानी इस डायरेक्शन में जो ये जो एक कंपोनेंट हम इधर लेते हैं, एक कंपोनेंट इधर लेते हैं, ये कंपोनेंट ऊपर ले जाने के लिए होता है, ये कंपोनेंट हमारा आगे बढ़ाने के लिए, ये कंपोनेंट हमारा यहाँ पे ज़ीरो होना चाहिए, तभी तो एच मैक्स मिलेगा ना। अगर ये ज़ीरो नहीं हो तो तब भी तो, अगर ज़ीरो नहीं हुआ तो उसके बाद ये ऊपर जाएगा ना, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो हो गया तभी तो हाइट मैक्सिमम मिली। तो ये टर्म क्या हुआ, zero, zero is equals to U square minus G नीचे लग रहा है, वेलोसिटी ऊपर है, ठीक है, माइनस टू जी एस को हम एच मैक्स लिख सकते हैं, ठीक है। U square is equals to minus का टर्म उधर जाएगा तो टू जी एच मैक्स आ जाएगा, है ना। तो एच मैक्स निकालने के लिए U square by two G, U कितना है, ten root ten, ten root ten का whole square, ten into ten hundred, root ten का whole square ten, two into G का वैल्यू टेन, हम नाइन पॉइंट एट को अप्रॉक्सीमेटली टेन इस्तेमाल कर रहे हैं स्मॉल जी की वैल्यू, ठीक है। तो ये टेन टेन कैंसिल, ये आ गया फिफ्टी, ये आ गया फिफ्टी मीटर, यही तो हमारा आंसर है। Thank you.